नमस्कार, जानिए हरियाणा पंचायत चुनाव में आरक्षण सूची की नई खबर। जी हाँ, हरियाणा पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई कोई भी नई खबर चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं आपको बताने वाली हूँ आरक्षण सूची के बारे में कुछ नई खबर। पंचायत चुनाव होने की दिशा में आरक्षण सूची का मामला अब आगे चल पड़ा है। जी हाँ, अब हरियाणा में आरक्षण कहाँ कहाँ रहेगा, महिलाओं का आरक्षण के बारे में और बीसीए के और रिजर्व कैटेगरी के आरक्षण के बारे में आपको बताने वाली हूं मैं, तो वीडियो को पूरा देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर नई अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। हरियाणा में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां तेज हो गई हैं। अब लोगों को आरक्षण सूची का इंतजार है। इस समय अधिकांश जिलों में प्रशासनिक स्तर पर आरक्षण सूची का काम चल रहा है। जानकारी के मुताबिक वर्तमान में जिस वर्ग के लिए सीट आरक्षित है, अगले इलेक्शन में चुनाव में उस वर्ग के लिए आरक्षित नहीं रहेगी। आरक्षण वरीयता क्रम के एसटी की कुल आरक्षित सीटों में से एक तिहाई एसटी महिला के लिए आरक्षित होगी, बाकी में महिला या पुरुष दोनों रहेंगे। एससी की 21 प्रतिशत आरक्षित सीटों में एक तिहाई सीटें इस वर्ग की महिला और बाकी सीटें इसी वर्ग की महिला या पुरुष दोनों के लिए ही आरक्षित रहेंगी। ये नई अपडेट थी। और इसके अलावा आरक्षण के बारे में और भी खबर है कि ऐसे ही ओबीसी की 27 प्रतिशत सीटों में तिहाई सीटें इस वर्ग की महिला के लिए आरक्षित की जाएंगी, बाकी इस वर्ग की महिला या पुरुष दोनों के लिए अनारक्षित रहेंगी। कुल की 50 प्रतिशत सीटें अनारक्षित रहेंगी, मगर उनमें से एक तिहाई सीटें सामान्य जाति के महिला प्रत्याशियों के लिए आरक्षित रहेंगी। पंचायत चुनाव में सीटों का आरक्षण अवरोही क्रम में लागू रहेगा। ग्राम पंचायतों को वर्ष की जनगणना के आंकड़े फीड करा रहे हैं। कैसे होंगी आरक्षित सीटें? ग्राम पंचायतों में आरक्षण लागू करने के लिए राजस्व ग्रामों की जनसंख्या का आंकलन किया जाएगा। पांच साल पहले चुनाव के समय ग्राम पंचायत की क्या स्थिति थी, वर्तमान में क्या स्थिति है, उसी आधार पर तय होगा कि उस ग्राम पंचायत की सीट किस प्रत्याशी के लिए आरक्षित होगी, किस प्रत्याशी के लिए आरक्षित होंगी। और प्रदेश में जो त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होने हैं उसमें ग्राम प्रधान, क्षेत्र पंचायत सदस्य, बीडीसी, वार्ड मेंबर, जिला पंचायत सदस्य के लिए अलग अलग चुनाव प्रक्रिया होगी। गांव-गांव पदों के साथ उनकी संख्या भी निर्वाचन आयोग ने बढ़ाई है। इसमें एक वार्ड के सदस्य के लिए 18 पर्चे भरे जाएंगे। जी हाँ, अब एक वार्ड के सदस्य के लिए 18 पर्चे भरे जाएंगे और इनकी संख्या भी निर्वाचन आयोग ने बढ़ा दी है।
ग्राम प्रधान के लिए सत्तावन लोग भर सकेंगे पर्चा। वहीं बीडीसी के लिए छत्तीस पर्चा, ग्राम प्रधान के लिए सत्तावन और जिला पंचायत सदस्य के लिए तिरपन लोग पर्चा भर सकेंगे। अधिकारियों से मिल रही जानकारी के अनुसार पिछले चुनाव में यह संख्या 45 से सैतालीस रहती थी, लेकिन इस बार इसको बढ़ाया गया है। पहले प्रत्याशी अधिक होने के कारण कई लोग चुनाव लड़ने से वंचित रह जाते थे। अब लोगों का चुनाव लड़ने का मौका खाली नहीं जाएगा, वह भी अपनी दावेदारी कर सकेंगे और आसानी से चुनाव लड़ सकेंगे। ये नई अपडेट थी आज की पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई। ऐसे ही पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई नई अपडेट कीजिए हमारा चैनल और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।